नमस्कार मित्रों, JNU RENESA ONLINE CLASSES platform पर आपका स्वागत है। मित्रों, आज हम एक नए विषय पर बातचीत करेंगे और वो नया विषय है समकालीन कविता। समकालीन कविता आज हमारे चर्चा का विषय समकालीन कविता की विशेषताओं के संदर्भ में बातचीत करना है। मित्रों, सामान्य तौर से हम देखते हैं कि कोई भी प्रतियोगी परीक्षा का जो सिलेबस है, और वो सिलेबस चाहे वो KVS का हो, DSSSB का हो, RPSC 1st GRADE का हो, या कॉलेज सहायक प्रोफेसर का हो, NVS का हो, किसी भी का भी आप देखिए, हिंदी साहित्य के इतिहास में नई कविता, आधुनिक काल में कविता का जब हम अध्ययन करते हैं तो भारतेंदु काल, फिर द्विवेदी काल, छायावाद, उसके बाद प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, और नई कविता के बाद सीधे सीधे समकालीन कविता का नाम लिखा रहता है। जबकि बीच में एक और महत्वपूर्ण कड़ी है मुख्य धारा में, वो है साठोत्तरी कविता। लेकिन कुछ आलोचक साठोत्तरी कविता को समकालीन कविता का ही एक परिदृश्य मानते हैं और साठोत्तरी को अलग से विश्लेषित नहीं करते हैं। जबकि मित्रों, सच तो यह है कि नई कविता और समकालीन कविता, इन दोनों के बीच एक और कड़ी है, वो है साठोत्तरी कविता। 1960 ईस्वी से इसका प्रारंभ प्राय मान लेते हैं, लेकिन 1962 का जो भारत चीन युद्ध का संदर्भ है, वहाँ से जनता को बड़ी मात्रा में एक राजनीतिक ऐतिहासिक मोहभंग की पीड़ा को सहन करना पड़ा और साठोत्तरी कविता का स्वर बुलंद हुआ। साठोत्तरी कविता का समय 1975 तक हम निर्धारित करते हैं, क्योंकि 1975 ईस्वी के बाद जो इंदिरा गांधी का आपातकाल लगा था, उसके बाद बहुत सारी चीज़ों में परिवर्तन आता है, कविता का स्वर बदलता है और वह साठोत्तरी भावबोध से मुक्त होकर समकालीन रूप को धारण करती है। समकालीन कविता, जिसको जनवादी कविता भी कहते हैं। मित्रों, साठोत्तरी कविता और समकालीन कविता में संवेदनात्मक और शिल्प पक्ष से जुड़े हुए काफ़ी अंतर है। आप देखेंगे कि साठोत्तरी कविता में केवल अनास्था, निराशा, इस प्रकार का स्वर अधिक बुलंद हुआ है और मोहभंग की कविता मुख्य तौर से हम इसे कह सकते हैं, जबकि समकालीन कविता आस्था, निराशा, अनास्था, हर्ष, द्वेष, विराग सबको साथ लेकर चलने वाली कविता है।
समकालीन कविता अपने युग और परिवेश से सीधे सीधे जुड़ी हुई है। यह कविता जीवन से सीधा साक्षात्कार करने वाली कविता है। आज हम जिस परिवेश में रह रहे हैं और जो बड़े बड़े कवि, चाहे वो ज्ञानेंद्र पति हो, आलोक धनवा हो, विष्णु खरे, बहुत बड़े कवि जो नामचीन में अशोक वाजपेयी, केदारनाथ सिंह जी का कुछ समय पहले ही देहांत हुआ है, समकालीन परिदृश्य में लिखकर अपनी रचना धर्मिता को पल्लवित कर रहे हैं। कुछ बड़े कवियों का निधन कुछ समय पहले ही हुआ है। इनकी कविताओं को जब आप अध्ययन करते हैं तो इनकी कविताएँ जैसे जीवन से सीधा सीधा साक्षात्कार कर रही हो। साठोत्तरी कविता के बारे में हम ये नहीं कह सकते कि साठोत्तरी कविता का जो परिवेश है वो व्यापक है। वह मुख्य तौर से राजनीतिक विद्रुपताओं और विडंबनाओं तक ही सीमित होकर रह गई, लेकिन समकालीन कविता उसका क्षेत्र व्यापक है। समकालीन कविता हमारी आशा, निराशा, आकांक्षा, अपेक्षा, राग, विराग, हर्ष, विषाद सभी को अपने में समाये हुए यह समकालीन कविता अपने युग का एक दस्तावेज, एक जीवित दस्तावेज प्रस्तुत करती है। मित्रों, यदि आपको याद आ रहा हो तो पश्चिम के एक बड़े बिंबवादी एजरा पाउंड ने एक जगह कहा है कि कविता एक ऐसी खबर है जो हमेशा खबर बनी रहती है। और ये कथन जो है, ये कविता की तात्कालिकता में उसकी चिरंतनता का संकेत देती है, संकेत देता है ये कथन जो एजरा पाउंड का कथन है। और इसी संदर्भ में मुझे याद आती है मुक्तिबोध की पंक्तियां जो कुछ इसी स्वर में अपनी अभिव्यक्ति को सामने लाती हैं। पंक्तियां मुक्तिबोध की, नहीं होती कभी भी कविता खत्म नहीं होती कि वह आवेग त्वरित कालयामी है। मित्रों, समकालीन कविता अपने इसी समय के इतिहास में गहरे धसी होने के कारण अपनी तात्कालिकता और चिरंतनता का एहसास एक साथ कराती है और यही समकालीन कविता की विशिष्टता है। आज के विषमताग्रस्त समाज में आपको बताने समझाने की आवश्यकता नहीं है किस प्रकार वर्ग भेद बढ़ता जा रहा है, किस प्रकार एक अधिक पैसे वाला एक अधिक गरीब होता जा रहा है, किस प्रकार आज के समाज के नैतिक नैतिक मूल्य गिर रहे हैं, लोगों को विकल कर देने वाली सच्चाइयां सामने आ रही हैं, वर्गों के बीच की खाई को पाटने के लिए जातिवाद, भोगवाद, संप्रदाय आदि का सहारा लिया जा रहा है। ये बात हमसे और आपसे छुपी हुई नहीं है। आज जबकि मध्य वर्ग और निम्न वर्ग की दूरी लगातार बढ़ती जा रही है, वहां समकालीन कविता का चेहरा पहचानना बहुत जरूरी हो जाता है।
मित्रों, समकालीन कविता में वास्तव में साठोत्तरी कविता के वो भाव भी शामिल है जहां वह उस मोहभंग को दर्शाती है जो स्वतंत्रता के पश्चात मनुष्य मात्र के मन में उत्पन्न हुआ। नेताओं की असलियत सामने आ गई और तारा प्रकाश जोशी जो साठोत्तरी कविता के बड़े कवि रहे हैं, उन्होंने तो यहाँ तक लिख दिया था कि सत्ता के गलियारे कोई जब भी अपनेपन की बात चलाए, ऐसा लगे बाम्बी में अमृत की आवाज़ लगाए। कि पूर्व से पश्चिम तक फैली कानूनों की काली स्याही, यहाँ वही अपराधी केवल जिसका कोई नहीं गवाही। ये भाव हमको समकालीन कविता में भी मिलते हैं। गहन निराशा भाव हो चाहे सत्ता के पाखंडों से क्षुब्ध, जब दुष्यंत कुमार आखिरकार कह ही देते हैं कि कहां तो तय था चिरागा हर एक घर के लिए, कहां चिराग मयसर नहीं पूरे शहर के लिए। वास्तव में साठोत्तरी कविता की भांति समकालीन कविता भी व्यवस्था विरोध को लेकर के निराशा वाले भाव को व्यक्त करती है, लेकिन जैसा कि मैंने अभी आपसे कहा कि यहाँ केवल निराशा ही नहीं, आशा के स्वर भी हैं। यहाँ जीवन अपनी संपूर्णता में समाविष्ट हुआ है। आप एक धूमिल की कविता पढ़िए, एक लंबी कविता है जिसका नाम है पटकथा। और धूमिल साठोत्तरी भावबोध के बहुत बड़े कवि हैं। धूमिल की पटकथा जब आप पढ़ते हैं तो धूमिल ने पटकथा जैसी कविता लिख करके कविता को क्या कहा कि कविता ये तो टूटा फूटा हिंदुस्तान के बराबर एक सार्थक प्रतिपक्ष का नाम है कविता। और लेकिन यही धूमिल जब ये देखते हैं कि अरे कविता से तो कोई सत्ता प्रतिष्ठान टूट ही नहीं रहा है, तो बहुत दुखी होकर खींच कर उन्होंने कहा कि कविता में जाने से पहले मैं आपसे पूछता हूं कि जब इससे न चोली बन सकती है न चोंगा, तो आप कहो कि इस ससुरी कविता को जंगल से जनता तक ढोने से क्या होगा। धूमिल का यह सवाल कहने की आवश्यकता नहीं है मित्रों कि यहां कवि की निराशा बिल्कुल तलछट स्थिति में है और व्यवस्था के पैंतरे के सामने जैसे कविता अपने घुटने टेक देती है। लेकिन वीरेंद्र डंगवाल के दुष्चक्र में सृष्टा में आएंगे अच्छे दिन जरूर आएंगे, गर्दिश के दिन ये कट जाएंगे, सूरज झोंपड़ियों और झोंपड़ियों में चमकेगा, सपनों की सतरंगी डाली पर मुक्ति के फर्रे लहराएंगे, आएंगे अच्छे दिन जरूर आएंगे। ये भावबोध भी समकालीन कविता का भावबोध है। इस प्रकार आशा, निराशा, हर्ष, विराग, वैराग तमाम अनुभूतियों को आत्मसात करते हुए समकालीन कविता अपने नए जनवादी चेहरे को सामने प्रस्तुत करती है।
आप देखिए समकालीन कविता और इस परिदृश्य में थोड़ी सी हम पीछे चले जाएं तो एक शब्द का प्रयोग कर सकते हैं हम, वो है व्यवस्था विरोध। वो चाहे समकालीन कविता हो या उससे पहले साठोत्तरी कविता हो, दोनों में वो भाव समान रूप से देखने को मिलता है। आप देखेंगे ऐतिहासिक दृष्टिकोण से आप विचार कीजिए तो उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी के बाद कविता का जो चरित्र है वो किस प्रकार परिवर्तन धर्मी बन रहा था, इसे आप केदारनाथ सिंह, रघुवीर सहाय, धूमिल, इन सब की कविताओं में, इस दौर में लिखी गई कविताओं में देख सकते हो। यद्यपि समकालीन कविता से पहले भी राजनीतिक कविताएं लिखी जा रही थी, लेकिन उनका परिदृश्य स्पष्ट नहीं था। कर्ता और विधेय को लेकर के जो स्थिति एक धुंधली बनी हुई थी, अब वो समकालीन कविता में तस्वीर स्पष्ट होने लगती है। नक्सलवाड़ी आंदोलन इस बीच चला और नक्सलवाड़ी आंदोलन की जो ऊष्मा पैदा हुई, उससे अन्य भाषाओं के कवियों के साथ साथ हमारे समकालीन जो कवि हैं वह भी सीधे सीधे प्रभावित हुए, इसमें कोई दोहराए नहीं। पिछले दशकों में संसदीय पार्टियों के संदर्भ में आप देखो कि किस प्रकार संसदीय पार्टियों का क्षरण हुआ, राजनीति का किस प्रकार जन विरोधी चरित्र उजागर हुआ और जनता का व्यवस्था से किस प्रकार से अधिक से अधिक मोहभंग होता जा रहा था, वो तो हम साठोत्तरी भावबोध से ही देखना प्रारंभ कर देते हैं। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि मोहभंग से हमारे कवियों का कवि कर्म राजनीति निरपेक्ष हो गया हो, ऐसा नहीं है। बल्कि सच तो यह है कि इस मोहभंग से और अधिक घनिष्ठ रूप में साहित्यकार राजनीति से जुड़ गया और समकालीन कवियों की तो पूरी की पूरी एक जमात आलोक धनवा से लेकर के और आप जो है विद्रोही तक आ जाइए, पूरी की पूरी जो जमात है वो व्यवस्था विरोधी है। लेकिन व्यवस्था विरोध की भी दो उपधाराएं हैं, आपको ध्यान रखेंगे, आपको ध्यान रखना है ये बात कि व्यवस्था का विरोध करने वाली कवियों की भी दो धाराएं हैं। एक तो उस धारा से जुड़े हुए कवि हैं जो परिवर्तन के लिए सरकार की भूमिका को कारगर मानते हैं कि सरकार होना जरूरी है, और ये अपनी कविताओं में सरकार बदलने की दिशा में अपना ध्यान लगाए रखते हैं और व्यंग का सहारा लेकर के इन कवियों ने कविता में सरकार विरोधी जो चेतना है उसको बराबर जगाए रखा है। विष्णु नागर का नाम किसी से छुपा हुआ नहीं है। समकालीन कविता में एक बड़े हस्ताक्षर विष्णु नागर लिखते हैं बड़ी व्यंग्यात्मक अभिव्यक्ति में कि रोटी का सवाल उठाया जा रहा है, लोकसभा में लड़ा जा रहा है। रोटी का सवाल उलझ गया है, लोकसभा में सुलझाया जा रहा है।
और जनता जनता अब सरकार के झूठे आश्वासनों पर विश्वास करने के लिए तैयार नहीं थी। अब छली हुई जनता सत्ता के सामने तनकर खड़े होने का दुस्साहस दिखाने लगी। जनता के भीतर के आक्रोश को स्वर देते हुए बलदेव वंशी ने लिखी है बड़ी मार्मिक पंक्ति। बलदेव वंशी का कुछ समय पहले ही देहांत हुआ है। मित्रों, बलदेव वंशी लिखते हैं, यो यो आश्वासनों से कब तक मापते रहोगे मेरी यातना, गहराती श्वासों के नीचे दबी एक बहुत पतली लकीर है जो पहनी हो रही है। कहीं न कहीं जनता में जागृति के जो स्वर है वो बलदेव वंशी की इन पंक्तियों से एकदम से प्रस्फुटित हो रहे हैं। और सरकारें जो ये हैं, ये जनता के दर्द पर मरहम लगाने नहीं आती। क्षमा करना, ये कोई सरकार यदि मेरी इस बात को यदि कहीं और पहुंचा दे तो सरकार मुझ पर जो है देशद्रोही का आरोप भी लगा सकती है कि क्या कहते हो तुम। पर ये जमाने का सच है और इस सच को हम देख रहे हैं कि सरकारें जनता के दर्द पर मरहम लगाने नहीं आती, आती है तो लूट खसोट के जरिए बढ़ाने आती है। और इस संदर्भ में मैं उदय प्रकाश की इन पंक्तियों को रेखांकित करना चाहूंगा, जहां उदय प्रकाश कहते हैं समकालीन कविता में, समकालीन कथा साहित्य में उदय प्रकाश का बड़ा नाम है, आप जानते हैं। उदय प्रकाश कहते हैं, ये तुम कौन सी सरकार हो जी, राक्षस की तरह आते हो, तबाही मचाते हो, सब समेट बटोर कर ले जाते हो। ये देखिए आप। और मित्रों, व्यवस्था विरोध से जुड़ा हुआ एक दूसरा वर्ग है जो ध्रुव वामपंथी कवियों का है, जिसमें आलोक धन्वा, गोरख पांडे जैसे कवि शामिल हैं, जो हिंसा के मूल्य में विश्वास करते हैं, क्योंकि आप जानते हो कि वामपंथी विचारधारा ये बात मानकर चलती है कि क्रांति, परिवर्तन क्रांति से ही संभव है और क्रांति हमेशा रक्तरंजित होती है। तो ध्रुव वामपंथी जो समकालीन कवि हैं वो हिंसा में विश्वास रखते हैं, लेकिन इसके बावजूद कविता के कला मूल्यों से वो नावाकिफ नहीं है। उनको पता है कि कविता के कला मूल्य क्या है, और इसीलिए इन वामपंथी कविताओं को आप जब पढ़ेंगे तो इसमें आक्रामक तेवर मिलने के बावजूद उसकी कलात्मकता बनी हुई है। ये बहुत खूबसूरती वामपंथी कविता की है। गोरख पांडे की कविता पढ़िए आप, बड़ुआ वसंत। आलोक धन्वा की कविता पढ़िए आप, पतंग, गोली दागो पोस्टर। ऐसी ही चर्चित वामपंथी कविता है। और आज समकालीन कविता के संदर्भ में वामपंथी कवियों की अपनी एक विशेष पहचान है। समकालीन कविता में आप नारी प्रेम के स्वर को देखिए, जो साठोत्तरी कविता से समकालीन कविता के स्वर को बदलता है। साठोत्तरी कवि तो जैसे नारी पर हमलावर की तरह टूट रहे हो, जैसे तमाम समस्याओं का कारण ये स्त्री ही है।
लेकिन समकालीन कविता में हम कह सकते हैं कि अकविता यानी मोहभंग की कविता यानी साठोत्तरी कविता में स्त्री को लेकर जो आक्रोश, उबाल और जो आवेश दिखाई देता है कि जब ये कवि नारी पर जैसे हमलावर की तरह टूट रहे हों, लेकिन समकालीन कविता आत्मीयता एवं लगाव की जमीन पर खड़ी है। मित्रों, आज के कवि नारी को फिर से पंत की भांति याद करो, पंत ने छायावाद में क्या लिखा, देवी मां सहचरी प्राण। आज के समकालीन कवि भी नारी को फिर से मां, बहन और प्रेयसी के रूप में स्थापित कर कर देखना चाहते हैं और उसकी मोहक ममतामयी छवि को गढ़ते हैं। और याद कीजिए चंद्रकांत देवताले। चंद्रकांत देवताले लिखते हैं कि हजार तरीकों से प्यार किया है हमने पृथ्वी से और स्त्री से, दोनों के भीतर है ब्रह्मांड की खुशियों के झरने। कोई भी साठोत्तरी वाला कवि ऐसे भावबोध की कविता नहीं लिख सकता। समकालीन कविता में गृहस्थ जीवन की जो स्वस्थ छवि उभरती है वह साठोत्तरी कविता में नहीं है। पति पत्नी के संपर्क से एक भावनात्मक दुनिया ही सृजित नहीं होती, बल्कि पारस्परिक सहयोग की एक दुनिया भी बनती है। चंद्रकांत देवताले लिखते हैं, तुम मिश्री की डली बन जाओ, मैं दूध बन जाता हूं कि तुम मुझ में घुल जाओ। मां, पत्नी, प्रेयसी, बहन, इनके रूप में स्नेह, प्रेरणा, सर्जना की जमीन ढूंढकर समकालीन कवियों ने पुरुष के लिए नारी की अपरिहार्यता को, अनिवार्यता को एक बार फिर से महसूस कराया और इससे कविता की जमीन और अधिक अनुकूल दिखलाई देने लगी। और अकविता के दौर की जो तनी हुई भौएं स्त्री के प्रति जो है वो ढीली पड़ गई। और सही भी है, स्त्री की नियति में पुरुष यदि दुखी सोचता है और उसका यदि नकारात्मक चित्रण ही करता है तो फिर महादेव वर्मा की पंक्ति मुझे याद आ जाती है कि चिंता क्या है हे निर्मम, बुझ जाएगा दीपक मेरा, हो जाएगा तेरा ही पीड़ा का राज्य अंधेरा। खैर मित्रों, समकालीन कविता का एक और विशिष्ट पहलू है और वो है जीवन धर्मिता। जीवन धर्मिता ये गुण आपको साठोत्तरी कविता में नहीं मिलेगा। समकालीन कवियों में जीवन के किसी पक्ष या उसके किसी एक दृष्टिकोण विशेष से लगाव नहीं है, लगाव है जीवन के हर रंग से, हर रूप से। और अरुण कमल को कौन भूल पाएगा? अरुण कमल समकालीन कविता के ऐसे ही एक बड़े विशिष्ट आस्था धर्मी कवि हैं। वे जीवन की स्वीकृति के मर्म को पहचानते हैं।
जीवन की निरंतरता में आस्था रखने वाले ये अरुण कमल कवि महोदय, इनकी कविता पढ़िए आप उर्वर प्रदेश, जिसमें लिखते हैं कि खोलता हूं खिड़की और चारों ओर से दौड़ती है हवा, मानो इसी इंतजार में खड़ी थी पल्लव से सटकर पूरे घर को जल भरी तसली सी हिलाती। ये देखिए, इसको बोलते हैं जीवन धर्मिता। कवि जीवन की हलचल को सिर्फ भीतर ही महसूस नहीं करता, उसको बाहर भी देखता है। जब वह कमरे में नहीं था तब भी जीवन की सांस रुकी नहीं। कवि ने लिखा कि जब मैं लौटा तो देखा पोटली में बंधे हुए बूटों ने फेंके हैं अंकुर। पोटली में बंधे हुए बूटों ने अंकुर फेंका, ये वो जीवन धर्मिता है। जब वो कवि वहां नहीं था तब भी वो जीवन धर्मिता मौजूद थी। अंकुरों ने बंद कमरे में जीवन की निरंतरता को बनाए रखा। अंकुर इस कविता का बीज शब्द है अंकुर। यह अंकुर ही सृजनात्मकता है, यही जीवन धर्मिता है। और जीवन धर्मिता ये सिर्फ तात्कालिक बोध में नहीं है, बल्कि परंपरा से जुड़ाव में भी है। और अरुण कमल के बारे में तो हम सीधे सीधे तौर पर कह सकते हैं कि ये परंपरा का भार ढोने वाले नहीं, बल्कि परंपरा का सृजनात्मक उपयोग करने वाले कवि हैं। मित्रों, आज हम जिस परिवेश में रह रहे हैं और जो कविता संग्रह आ रहे हैं कवियों के, आप जब इनको पढ़ते हैं तो आप देखेंगे चाहे संप्रदायवाद हो, चाहे अलगाववाद हो या जातिवाद का जहर हो, इन सभी का विरोध समकालीन कविता सार्थक रूप से करती है। आठवें और नौवें दशक में <coughs> विशेषकर 1980, 1990 इस वाले दशक में आप देखेंगे तो हमारा भारत देश ये हिंसक गतिविधियों से जैसे सुलझने लगा हो, सुलगने लगा हो, जल रहा हो। कभी गोरखालैंड, खालिस्तान, बोडो आंदोलन, कभी कश्मीर समस्या, कभी राम जन्मभूमि का मामला, कभी बाबरी मस्जिद का मामला, कभी उल्फा आंदोलन, एक से बढ़कर एक मुद्दे उछलते रहे और समकालीन कविता ने इन तमाम समस्याओं को गहराई से देखा और समकालीन कविता ने इन तमाम समस्याओं का दोषी लोकतंत्र को ठहराया है। गिरजाशंकर मोदी का नाम भूलना संभव नहीं है। गिरजाशंकर मोदी की कविता पढ़िए, क्या लिखते हैं? फिर इस लोकतंत्र ने हमारी बस्ती को घेर आग लगा दी, जो भागे बिंद गए गोलियों से, जो डरे समा गए लपटों में, और अब शेष किया है कई रात कतार बना आंसू टपकाती है। ये भाव देखिए आप, कहीं न कहीं लोकतंत्र की विषमताओं ने इन समस्याओं को पैदा किया है, इसमें कोई दोहराए नहीं है। समकालीन कवि पंजाब की दहशत देखिए आप, पंजाब की दहशत को कलम बंद करते हुए विनोद दास ने क्या लिखा कि सड़क पर गूंजती है तेज वाहन की आवाज, छूट गया किसी के हाथ से गिलास, बंद हो गए खटाखट सारे किवाड़। विनोद दास।
वास्तव में समकालीन कविता पूरे देश की समस्याओं पर अपनी निगाह डालती है और मैं सिर्फ आपको ये कहना चाह रहा हूं कि आज हम जिस माहौल में हैं और आज जो समकालीन कविता, जिसे हम जनवादी कविता भी कह सकते हैं, जो अपना आकार ग्रहण कर रही है, उसकी मूल संवेदना है कि इस पूरे भारत देश में जो कुछ अमानवीय है, जो कुछ अराष्ट्रीय है, उसका प्रबल विरोध करती है। समकालीन कविता एक सच्चे प्रतिपक्ष की भूमिका को आज निभा रही है, इसमें कोई दोहराए नहीं है। संवेदना के इतने पहलू पर विचार करने के बाद यदि हम भाषा की बात करें, शिल्प की बात करें, तो मित्रों समकालीन कविता की जो भाषा है वह सुनने, समझने और महसूस करने की भाषा है। मौजूदा व्यवस्था जनता की हरकतों से किस प्रकार आतंकित हो जाती है, अरुण कमल की पंक्तियां आपने सुन रखी होंगी कि खतरा बढ़ रहा है, अब उन्हें साथ सोई पत्नी के करवट बदलने से डर लगता है, पत्ती के हिलने से डर लगता है। और आजकल तो कोरोना संकट महामारी है, आजकल तो हर चीज़ से जैसे डर लगता है, सांस लेने से भी डर लगता है। तो खैर, समकालीन कविता की भाषिक विशिष्टता इस बात में निहित है कि वह सुनने, समझने और महसूस करने की भाषा है। पत्ता के हिलने से, बच्चों के हंसने से, अपनी हंसी से डर लगता है। ऐसी भाषा देखिए आप जो सीधे सीधे महसूस की जा सकती है। समकालीन कविता की भाषा लाक्षणिकता से परहेज नहीं करती, लेकिन साठोत्तरी कविता की भाषा लाक्षणिकता से परहेज करती है। शब्द और अर्थ के बीच गतिरोध आने पर लाक्षणिकता ही उस गतिरोध को दूर करती है। मित्रों, इब्बार रब्बी का नाम सुन रखा होगा आपने। इब्बार रब्बी की पंक्तियां देखिए कितनी शानदार लाक्षणिक वक्रता को लाती है कि धूल की परत में हंसी क्यों रख दी, सारे ब्रह्मांड को परेशान कर दिया। यहाँ धूल और हंसी के बीच जो बाधित अर्थ है उसे उसकी लाक्षणिकता ही स्पष्ट कर रही है। धूल का यहाँ शाब्दिक अर्थ है, भावार्थ जो है वो है समाज का निचला स्तर। हंसी का भावार्थ है आरक्षण द्वारा प्रदत्त सुविधाएं, और ब्रह्मांड का अर्थ है समाज के तथाकथित उच्च वर्ग के लोग। तो मित्रों, समकालीन कविता सपाट बयानी और कलात्मकता दोनों के अतिरिक्त बोझ से मुक्त है। जैसे साठोत्तरी कविता की एक प्रमुख विशेषता है भाषा की, वो है सपाट बयानी। समकालीन कविता में इस प्रकार की सपाट बयानी नहीं मिलती और न ही कलात्मकता का कोई भारी बोझिल बोझ को लिए ये फिरती है समकालीन कविता नहीं। समकालीन कविता की भाषा का दुराग्रह किसी से नहीं है, लेकिन आग्रह सबसे है।
समकालीन कविता की भाषा नई कविता की भांति ना तो बिंबों के पीछे भागती है और ना ही बिंबों से परहेज करती है। और समकालीन कविता का जो बिंब भी आता है वो अनुभव को विस्तार देने वाला एक महत्वपूर्ण कारक बनकर आता है। <coughs> तो मित्रों, समकालीन कविता अपने समय का बहुरंगी चित्र है। इस बात को हम साठोत्तरी कविता के लिए नहीं कह सकते। समकालीन कविता में एक और जुलूस है, लाठीचार्ज है, कर्फ्यू है, पुलिस है, चूल्हा है, पतीली है, तो दूसरी तरफ चिड़िया है, फूल है, पत्ती है। यहाँ आग भी है और राग भी। आंसुओं का गीलापन भी आपको समकालीन कविता में मिल जाएगा। तो प्रेम की रागात्मकता और जो स्निग्धता जिसे आप कोमलता कहते हैं, वह भी आपको समकालीन भावबोध में मिल जाएगा। और फिर हमें याद आता है एक प्रगतिवाद का एक महान कवि मुक्तिबोध, जो अपने अंधेरे में कविता में लिखते हैं कि दिल में तड़पता है अंधेरे का अंदाज, आत्मा में भीषण सतचित वेदना जल उठी दहकी। वास्तव में इन शब्दों को बीज शब्द बनाकर हम ये कह सकते हैं कि समकालीन कविता भी अपने समय में विद्यमान सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक आदि जो व्यवस्थागत अंधेरा है उसको प्रकट तो करती है और साथ ही अंधेरा कैसे दूर हो ये गहरी आकांक्षा भी प्रकट करती है। समकालीन कविता की आत्मा में मानवीयता, हम कह सकते हैं जन कल्याण की जो वेदना है, सच्चित की वेदना है, वो जल उठी है और जो मुखर होकर हमारे सामने आती है। समकालीन कविता की जो हृदय में सच्चित वेदना वास्तव में दहकती हुई आप देख सकते हैं और मानव कल्याण की संभावना को व्यंजित करती है आज की जनवादी कविता, यानी कि समकालीन कविता। तो मित्रों, इस प्रकार समकालीन कविता में भाषा और शिल्प के स्तर पर, संवेदना के स्तर पर ये बड़े महत्वपूर्ण बदलाव हैं। आज हम जिस परिवेश को जी रहे हैं उस कविता की ये वास्तविक पहचान है। तो ये हमने आज बात की मित्रों हमारे YouTube चैनल पर समकालीन कविता के परिप्रेक्ष्य में अपने विचार, और शीघ्र ही अगली क्लास में एक नए विषय पर आपसे मिलेंगे। बने रहिए हमारे YouTube online classes RENESA channel से। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।